जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है, विषय ये है कि जो सामान्य व्यक्ति हैं, जो गृहस्थी में हैं, जो व्यक्ति अपने गृहस्थी का पालन करते हैं या जो व्यक्ति अविवाहित हैं, अविवाहित स्त्री पुरुष हैं, तो उनको माँ काली की सेवा आराधना कैसे करनी चाहिए। आप सभी जानते हैं माँ काली की पूजा में बहुत नियम होते हैं और जिनका कड़ाई से पालन करना होता है, लेकिन फिर भी कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनका मन माँ भगवती की ओर मुड़ता है और वो माँ काली की आराधना करना चाहते हैं, लेकिन वो ये नहीं जानते कि किस प्रकार उनकी आराधना की जाए, किस प्रकार उनके नियम किए जाएं। क्योंकि जो और सामान्य देवता होते हैं, आप उनकी किसी प्रकार से भी पूजा कर सकते हैं तो उसमें कोई परेशानी नहीं होती, क्योंकि वो सभी सौम्य स्वभाव के देवता होते हैं, सौम्य रूप होता है उनका, तो उनके लिए कोई ऐसे खास नियम नहीं होते। लेकिन जब माँ काली की बात आती है तो उनके लिए नियमों का ध्यान रखना होता है और माँ की जो पूजा पद्धति होती है उसका भी ध्यान रखना होता है कि किस पद्धति में हमें माँ काली की पूजा करनी चाहिए। देखिए, जो आम व्यक्ति होते हैं, पहली बात तो ये कि जो व्यक्ति सबसे पहले पूजा प्रारंभ करने से पहले वो अपने घर में माँ काली की तस्वीर या मूर्ति अपने घर में लाते हैं। तो अगर आप माँ काली की फ़ोटो अपने घर में लाते हैं या मूर्ति लाते हैं तो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि सामान्य व्यक्तियों को माँ के काले रूप की आपको आराधना नहीं करनी चाहिए। अगर आप गृहस्थ हैं, आपके संतान है, पूरा परिवार है, तो आपको माँ के जो काला रूप होता है उसकी आराधना आपको घर में नहीं करनी चाहिए। उसके लिए आपको माँ के नीले स्वरूप की आराधना करनी चाहिए, जो नीले रंग की माँ होती हैं और जिनकी जो अब मुद्राएं होती हैं वो एक हाथ की जो मुद्रा होती है वो आशीर्वाद के स्वरूप होती है और जो दूसरी मुद्रा होती है वो अभय प्रदान करने वाली होती है, यानी आपको भय से मुक्त करने वाली होती है। तो वही फ़ोटो और या मूर्ति आपको अपने घर में लानी चाहिए। आपको काले रंग से बहुत ज़्यादा बचना चाहिए। आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि आपके जो मंदिर है, आपका जो पूजा का स्थान है, वो आपके घर में वहाँ पर किसी भी प्रकार का काले रंग का वस्त्र नहीं होना चाहिए। अगर आपका मंदिर है, अगर आपने काले रंग का आसन बिछा रखा है तो आपको वो आसन हटा देना है वहाँ से। अगर आप स्वयं काले रंग के आसन पर बैठकर पूजा करते हैं तो वो आसन भी आपको बदल देना है। काले रंग के आपके कर्टन नहीं होने चाहिए। माँ के पास काले रंग की कोई ऐसी वस्तु नहीं होनी चाहिए। अगर आपने काले रंग की कोई टाइल्स वगैरह लगा रखी है तो वो भी माँ के पास नहीं होना चाहिए। काला अगर ग्रेनाइट का कुछ लगा रखा है तो वो भी आप माँ के पास नहीं होना चाहिए, क्योंकि काला रंग उग्रता का प्रतीक होता है और माँ काली का जो स्वभाव होता है, जो उग्र स्वभाव होता है, वो काला ही होता है और काला रंग उग्रता को बढ़ाता है, यानी उग्रता में माँ काली की वृद्धि करता है। तो आप माँ के उग्र स्वरूप की क्यों आराधना करते हैं? आपको माँ के सौम्य स्वरूप की आराधना करनी चाहिए, क्योंकि माँ से आप केवल सौम्यता चाहते हैं, उनका आशीर्वाद चाहते हैं, उनकी उग्रता नहीं। उग्रता के लिए जो पूजा की जाती है वो तांत्रिक पद्धति में की जाती है, यानी तंत्र के माध्यम से की जाती है। और जो तांत्रिक व्यक्ति होते हैं वो माँ के उग्र स्वरूप की पूजा करते हैं, क्योंकि जो तांत्रिक होते हैं वो अपना जीवन माँ भगवती के चरणों में ही समर्पित कर देते हैं, उनका अन्य कोई जीवन नहीं रह जाता है माँ काली के सिवा। इसलिए वो माँ के काले रूप की ही पूजा करते हैं और काले वस्त्र और काली वस्तुओं का ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन सामान्य व्यक्ति को इन चीज़ों से बचना चाहिए। साथ ही अगर आप माँ काली की पूजा करते हैं तो आपको माँ के लिए लाल वस्त्रों का प्रयोग करना चाहिए, लाल चुनरी माँ के लिए प्रयोग करनी चाहिए, लाल आसन पर आपको बैठना चाहिए। माँ को वस्त्र भी आप लाल ही पहनाएँ या किसी और रंग के पहनाएँ, लेकिन काले नीले वस्त्र माँ काली को आप बिल्कुल ना पहनाएँ। साथ ही आपको ये भी ध्यान रखना है, माँ काली की पूजा में आपको लाल वस्त्र के का ही उपयोग करना है और लाल श्रृंगार को ही माँ को अर्पण करना है। ये बात आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। और आप अगर मंदिर में भी जाते हैं और माँ को भेंट देना चाहते हैं, माँ को चुनरी देना चाहते हैं, तो वो भी आपको लाल ही देनी है। और जो व्यक्ति माँ काली की पूजा करते हैं उनको भी स्वयं भी काला वस्त्र बिल्कुल धारण नहीं करना है, किसी भी प्रकार से काला वस्त्र नहीं पहनना है, उनको काले वस्त्र का परित्याग करना ही पड़ेगा अगर आप माँ काली की पूजा करते हैं। बहुत से सब्सक्राइबर का प्रश्न आता है मेरे पास, एक व्यक्ति का, एक बच्चे का आया था, तो उन्होंने मुझसे पूछा था कि मैं जब भी काला वस्त्र पहनती हूँ तो मेरी तबीयत ख़राब हो जाती है और मैं माँ काली की पूजा करती हूँ। तो इसलिए विशेष रूप से बात ध्यान रखने योग्य है कि आपको काले वस्त्र नहीं पहनने हैं, बिल्कुल भी इनका पूरी तरह से त्याग कर देना है। और जो स्त्रियाँ माँ काली की पूजा करती हैं खुले केश से, यानी कुछ व्यक्ति स्त्री ऐसी होती हैं जो माँ काली की पूजा करती हैं या किसी भी देवी देवता की पूजा करती हैं, तो क्या करती हैं, सिर धोने के बाद में गीले बालों से माँ की पूजा करती हैं, यानी उनके बालों से पानी टपक रहा होता है उस समय पर वो माँ काली की पूजा करती हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि माँ की जो पूजा करनी है आपको गीले बालों से नहीं करनी है, क्योंकि इसमें जो स्वरूप आता है माँ काली का रक्तांबरा स्वरूप आ जाता है, इस कारण से ही आपको गीले वस्त्रों से माँ की बिल्कुल भी पूजा नहीं करनी है, गीले केशों से माँ की पूजा नहीं करनी है। अगर आप माँ काली की पूजा करते हैं सामान्य रूप से या गृहस्थ व्यक्ति हैं तो आपको माँ काली की पूजा सर ढककर करनी चाहिए। आपके केश खुले नहीं होने चाहिए, आपका सर ढका होना चाहिए, क्योंकि खुले केशों से और खुले सिर से केवल तंत्र मार्ग में ही पूजा की जाती है। सामान्य व्यक्ति खुले केश और खुले आ, कहते हैं बिना आ, खुले सर से माँ की पूजा नहीं कर सकते। ये बात आपको विशेष याद रखनी है। अगर आप माँ काली की पूजा सामान्य रूप से करते हैं तो आपको माँ को उड़द की बनी चीज़ों का प्रयोग नहीं करना है, उनको उड़द से बनी चीज़ों का भोग नहीं लगाना है। और कुछ व्यक्ति ऐसा करते हैं कि माँ काली की पूजा में उनको लहसुन प्याज से बनी हुई चीज़ें जो होती हैं उनका भोग लगा देते हैं। कहते हैं क्योंकि माँ तामस स्वभाव की है, तामस प्रवृत्ति की है, तो इसलिए हम उनको तामसिक भोजन दे सकते हैं और तामसिक वस्तुओं का भोग दे सकते हैं। लेकिन शायद आप ये नहीं जानते कि ये जो भोजन दिया जाता है ये तंत्र में दिया जाता है और तामसिक पूजा में ये इन चीज़ों का भोग माँ भगवती को दिया जाता है। और आप एक सामान्य व्यक्ति हैं और सामान्य व्यक्ति इस तरह की किसी भी वस्तु का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। अगर वो इस प्रकार का प्रयोग करते हैं, इस तरह का भोग माँ भगवती को देते हैं, तो उनके ऊपर विपरीत प्रभाव इस भोग का जरूर आता है।
देखिए मित्रों, अगर आप माँ काली की दक्षिण काली के स्वरूप की पूजा करते हैं, यानी दक्षिण काली, दक्षिणेश्वर काली की आप पूजा करते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो माँ की पूजा की जाती है आपको उस कक्ष में बिल्कुल भी शयन नहीं करना है, क्योंकि जब आप शयन करते हैं, गृहस्थ जीवन का पालन करते हैं, तो ऐसी परिस्थिति में माँ वहाँ नहीं विराजमान रह सकती, क्योंकि ये जो कार्य होता है ये तंत्र में तो हो सकता है, लेकिन सामान्य और गृहस्थ व्यक्ति इस तरह का कार्य नहीं कर सकते, यानी उस कक्ष में इस तरह का गृहस्थ जीवन का पालन नहीं कर सकते हैं। तो आपको माँ काली को अलग कक्ष देना चाहिए, उस कक्ष में माँ की पूजा नहीं करनी चाहिए और ना ही उनकी फ़ोटो या मूर्ति को विराजमान करना चाहिए। जो व्यक्ति सामान्य रूप से माँ काली की पूजा करते हैं, गृहस्थ व्यक्ति हैं, उनको माँ काली को प्रत्येक शनिवार को काले चने का भोग लगाना चाहिए। यानी काले चने जो होते हैं उबाल करके उनका भोग माँ भगवती को लगाया जाता है। तो अगर आप इस तरह का भोग माँ को शनिवार को, प्रत्येक शनिवार को देते हैं तो इससे आपको बहुत लाभ होते हैं। इससे आपके घर की जो नकारात्मक ऊर्जा है वो दूर होती है। और जो अगर आपके साथ में कोई कर्ज की परेशानी है, यानी आपके ऊपर कर्ज चढ़ा हुआ है, कर्ज मुक्ति नहीं हो पा रही है, तो उसमें भी आपको सफलता मिलती है। आपका कर्ज धीरे धीरे करके उतरने लगता है। अगर आपको शत्रु परेशान करते हैं, शत्रु आपको जीने नहीं देते, किसी ना किसी रूप से आपको परेशान करते रहते हैं, आपके विरुद्ध कोई षड्यंत्र रचते रहते हैं, तो उसके लिए भी आपको काले चने का भोग माँ भगवती को प्रत्येक शनिवार को लगाना चाहिए और ये भोग आपको शाम के समय लगाना चाहिए। और उसके बाद में अगर आप कहेंगे कि अब हमें इन चनों का क्या करना चाहिए, तो ये चने आप अगर आपके भक्तजन रहते हैं माँ काली के, उनमें भी आप उनको वितरित कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप माँ काली की पूजा कर सकते हैं सामान्य रूप से गृहस्थ व्यक्ति। इसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी माँ की पूजा करने में और आपको जो मतलब त्रुटि है वो नहीं होगी। इससे अलग भी अगर आपकी कोई ऐसी बात है या कुछ ऐसी त्रुटि अगर आप कर रहे हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैं आपका प्रश्न अवश्य अपनी वीडियो में लूँगी और आपको इससे संबंधित जानकारी भी अवश्य दूँगी। अब अपने सब्सक्राइबर का प्रश्न ले लेते हैं। प्रश्न है सूरज शाह जी का, जय माता दी माँ, आप आपसे कुछ पूछना है। माँ काली की सवारी जब आती है तो माँ काली चीखती चिल्लाती क्यों है? क्या खुश होकर चीखती है या गुस्से में? प्लीज़ बताइए। जय माता दी। देखिए बच्चे, जो माँ काली की सवारी है, किसी भी देवी देवता की सवारी आती है। ऐसा नहीं है कि माँ काली की सवारी ही चीखती चिल्लाती है। जो वीरों की सवारी आती है, आपने देखा होगा वो भी बहुत चीखती चिल्लाती है। जो भी कोई उग्र देवता होता है वो चीखता चिल्लाता है, लेकिन ये परिस्थिति सभी व्यक्तियों के साथ नहीं होती है। कुछ ही व्यक्ति ऐसे होते हैं जो चीखते चिल्लाते हैं। कुछ सवारियाँ ऐसी भी होती है जो सामान्य रूप से आती है। जो हमारे ऊपर सवारी आती है, माँ काली की सवारी आती है, उसमें कोई भी माँ भगवती कभी चीखती चिल्लाती नहीं है, बहुत सौम्यता से माँ काली आती हैं, सभी के प्रश्नों का उत्तर देती हैं और सौम्यता के साथ ही चली जाती हैं। उग्रता तो बहुत ही कहते हैं, कभी एक परसेंट ही ऐसा हुआ होगा कि माँ भगवती उग्र रूप में आई हो। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब माँ भगवती संकट काटने के लिए अवतरित होती हैं तो उस समय पर सवारी चीखती चिल्लाती है, क्योंकि उस समय पर भगवती अपने सामने संकटों को देखती है, दुष्टों को देखती है, तो उनके विनाश के लिए ही माँ भगवती चीखती चिल्लाती है। तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं होती, ये अपने देवता का अपना अलग अलग स्वभाव होता है और इसी स्वभाव के कारण ये सभी प्रतिक्रियाएँ होती रहती हैं। अगला प्रश्न है कीरत कौर जी का, इन्होंने कहा है, मम्मी मैं दुर्गा को अगर हम पा लेते हैं तो नवदुर्गा जी को भी क्या हम पा लेते हैं? देखिए, माँ दुर्गा अपने आप में संपूर्ण है, माँ भगवती, माँ भवानी अपने आप में संपूर्ण है, वो पालनकर्ता भी हैं, जन्मदाता भी हैं और संहारणी शक्ति भी हैं। तो तीनों रूप से माँ भगवती चलती हैं, नवदुर्गे के रूप में माँ भगवती चलती हैं और जो माँ भगवती को आदि शक्ति अंबिका को मना लेता है वो नवदुर्गा को अपने आप ही प्रसन्न कर लेता है, क्योंकि नवदुर्गा माँ भगवती के ही रूप हैं, उसमें कोई रूप भी माँ भगवती से अलग नहीं है। तो इसमें अगर आप माँ दुर्गा की केवल आराधना करते हैं तो नवदुर्गे आपसे अपने आप ही प्रसन्न हो जाती हैं, क्योंकि कहते हैं अगर एक सिद्धि मिल जाती है, अगर आप एक बड़ी सिद्धि कर लेते हैं तो छोटी सिद्धियाँ तो अपने आप ही स्वतः ही सिद्ध हो जाती हैं। तो यही बात माँ दुर्गा की पूजा में भी है। तो मित्रों, ये तो थे आपके प्रश्नों के उत्तर। माँ भगवती से यही प्रार्थना करती हूँ कि आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को वो पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।